हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुमंत। कैसे हैं आप सभी? अनुराधा, नीलभ, उजाला, कृतिका, इमराना, मेघा, राज शर्मा, अर्चना, रिमझिम, निखत, साक्षी, पूनम, मोनी, कृष्णा, निवेदिता, शिवानी, आज टाइम पर, अंजलि, दैदीप्य, अजय, ईश्वरी, प्रतीक्षा, सुमन, अमन, मुस्कान। <laughs> बढ़िया। चलिए आज हम लोग कंटिन्यू करेंगे अपना जो मौलिक अधिकार है उसको, ठीक है। हमने कल पढ़ा था जो मौलिक अधिकार को मौलिक क्यों कहते हैं, उसके जो बेसिक बातें हैं वो समझी थी हमने, और इसकी जो बेसिक प्रॉपर्टीज़ हैं वो समझी थी हमने। हमने बताया था आपको कि जो आपका जो फंडामेंटल राइट है वो सैंक्रोसैंक्ट नहीं है, मतलब कि वो एकदम जिसे कहते हैं ना, उसको आप अमेंड कर सकते हैं, उसको आप एब्रोगेट कर सकते हैं, ठीक है। मौलिका जाधव, क्षमा प्रार्थी हैं हम इसके लिए, ठीक है। तेजस्विनी, विनोद <laughs> कह रहे हैं कि जब मेरा नाम आता है तभी अपना नाम लेना रोकते हैं। <laughs> नहीं, ऐसा नहीं है, ठीक है। आ गए, अधिकांश लोग आ गए, बढ़िया। तो ये सारी बातें लिखी गई हैं मेरे बारे में। जो टेलीग्राम चैनल है, टेलीग्राम चैनल से याद है उसका लिंक पिन करना है, हम्म ठीक है। तो टेलीग्राम और फेसबुक पेज आपको पता है, यहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। मेरे सारे वीडियोस, मेरे सारे जो हमारे क्लासेस होती हैं लाइव, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। जो बैच है वो शुरू हुआ है तीन अगस्त से। हमारा जो करंट अफेयर का बैच है और one year and two year का बैच है, दोनों आपका तीन अगस्त से शुरू हुआ है। इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगला बैच हमारा करंट अफेयर का अगले महीने जो होगा वो स्टार्ट होगा, मगर वो पार्ट थ्री होगा। ये सेम बैच हम लोग नहीं शुरू करते, मेरी जो हर बैच होती है वो अलग होती है। तो आप जब मेरे क्लासेस देखेंगे तो आपको सभी क्लासेस यूनिक दिखेंगी। प्लस पे आप सभी क्लासेस को देख सकते हैं अपने यूपीएससी के लिए, ठीक है। तीन अगस्त से आपका जो बैच है शुरू हो रहा है। S N live is the referral code, आप इस कोड को यूज़ करके ज्वाइन कर सकते हैं और आपको डिस्काउंट मिलता है आपके जो फी है उस पर, अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो।
यहाँ पर ज्वाइन करते ही जो ग्रुप है उसमें ऐड होने के लिए मुझे बस मैसेज कर देना, कह देना कि सर ज्वाइन कर लिया है, आपको इसमें ऐड कर देंगे। यहाँ पर हम जो मॉक टेस्ट है सॉल्व करते हैं, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करते हैं और आपके यहाँ पर आंसर्स इवेल्युएट करे जाते हैं। ठीक है, चलिए बातें हो रही हैं आज मूल अधिकार, मौलिक अधिकारों की, फंडामेंटल राइट की। तो हमने कल बताया था आपको कि जो फंडामेंटल राइट है सैकड़ों सैंक्ट नहीं है, वो परमानेंट नहीं है। मुझे आगे बढ़ने से पहले एक बात बतानी है ह्यूमन राइट के बारे में। ह्यूमन राइट के चार जनरेशन आते हैं, ह्यूमन राइट के चार जनरेशन आते हैं, चार पीढ़ियां आती हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप कुछ साल पहले, बीस साल पंद्रह साल पहले कहते कि राइट टू इंटरनेट एक एक ह्यूमन राइट बना दो सर, क्या ये बात आपको जायज़ लगती? क्या आपको ये बात सही लगती कि राइट टू इंटरनेट बना दो ह्यूमन राइट? नहीं। जैसे जैसे समा, समाज आपका तरक्की कर रहा है, जैसे जैसे हम लोग इवॉल्व कर रहे हैं, वैसे वैसे हमारे अधिकारों का जो दायरा है वो बढ़ रहा है। मतलब कि अलग अलग जनरेशन में अलग अलग तरह के आपके जो अधिकार हैं वो आपको दिए जा रहे हैं। ठीक है, अलग अलग जनरेशन में आपके अलग अलग अधिकार आपको दिए जा रहे हैं। क्लियर है? ठीक है ना। तो यहां पर करना क्या है, आपको लिखना है ह्यूमन राइट के बारे में, थोड़ा सा पढ़ा दूं आपको दस मिनट, उसके बाद हम फिर शुरू करते हैं। चलो लिखो जरा, ह्यूमन राइट। एक बात मैं और कहना चाहूंगा आपसे, आप जो करंट अफेयर पे इतना ध्यान देते हैं, आपको इतना ध्यान करंट अफेयर पे नहीं देना है। अपना पहले जो कोर टॉपिक है वो पहले कोर कंप्लीट कीजिए, उसके बाद करंट पर आइए। समझ के बात? इसीलिए मैंने सारा करंट पहले करा दिया है, उसके बाद मैंने करंट अफेयर वाला जो है ना बैच लॉन्च किया है। और जब मैं टारगेट देता हूँ डेली वाला, उसमें भी मैं पहले कोर करवाता हूँ, उसके बाद अंत में मैं आपको करंट अफेयर देता हूँ। आप जब पेपर को एनालाइज करेंगे पिछले तीन साल के, तो आपको दिखेगा कि करंट अफेयर काफ़ी कम है। अब आप जी एस टी को करंट अफेयर मान लेंगे तब तो सभी करंट अफेयर है। आप जब देखेंगे तो जो कोर कॉन्सेप्ट है ना, कोर से खूब सारे क्वेश्चंस हैं, करंट से क्वेश्चंस हैं भी तो आप वो हो जाएगा। अगर उसको छोड़ करके आप अगर बाकी सवाल करते हैं तब भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है, तो ध्यान से पेपर को एनालाइज कीजिए कि क्वेश्चंस कहाँ से आ रहे हैं, क्या कोर से आ रहे हैं, ट्रिब्यूनल से सवाल पूछ रहा है, ट्रिब्यूनल से सवाल पूछ रहा है जो कि लक्ष्मीकांत में उतना अच्छे से डेवलप मतलब डील नहीं किया गया है। सिटीजन चार्टर हो गया, आर टी आई हो गया, लक्ष्मीकांत में कुछ नहीं है, इसमें बस सिंपल सी पॉलिटी है। तो वो सब आपको पढ़ना पड़ेगा आपको, ठीक है ना। मैं वही कह रहा हूँ कि पहले अपना जो कोर है उसको कंप्लीट कीजिए, हम करंट करवा देंगे उसको। जैसे कि विनोद ने कहा sir tell your science and tech environment का कोर्स कहाँ है। साइंस एंड टेक और एनवायरनमेंट का कोर्स दोनों प्लस पे है, ठीक है ना। मगर साइंस एंड टेक मैं थोड़ा सा पढ़ा रहा हूँ यूट्यूब पर भी, काम का जितना हो जाए प्रीलिम्स का, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या बता रहा था, ह्यूमन राइट के बारे में। ह्यूमन राइट वैसे अधिकार होते हैं जो आपको केवल मनुष्य होने के के कारण ही आपको मिले होते हैं। आपको कोई भी क्वालिफिकेशन नहीं चाहिए कि आप कि आप अमीर हैं, गरीब हैं, पुरुष हैं, महिला हैं, आप मानव हैं तो आपको ह्यूमन राइट मिलेगा, बस ये बात क्लियर है, समझ गए बात, ठीक है। नहीं, लक्ष्मीकांत गवर्नेंस की बुक उतना इफेक्टिव नहीं है, वो पुरानी हो गई, उससे काम नहीं होगा। जो मटेरियल होते हैं, पीडीएफ्स होते हैं, उनसे काम करना होता है, सर्च करके पढ़ना होता है। For example citizen charter, citizen charter है क्या, इससे जुड़े हुए इश्यूज क्या हैं, है ना, इसको हम कैसे सॉल्व करें, वो सब बातें पढ़नी होती हैं। ये जो चार्टर है वो अकाउंटेबिलिटी को इंश्योर करने में किस तरह से हेल्प करता है, ट्रांसपेरेंसी किस तरह से मेंटेन, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जीएस टू में, मेंस में। और प्रीलिम्स का सवाल देंगे, देखेंगे आप तो प्रीलिम्स में दो हज़ार सोलह के बाद करंट अफेयर कम आ रहे हैं, उसको देखिएगा ध्यान से आप। हाँ, आपके आप कह सकते हैं कि ये तो करंट अफेयर है सर, वो तो करंट अफेयर है सर, मगर सब करंट अफेयर नहीं होता, स्टैटिक का पोर्शन काफ़ी ज़्यादा है उसमें। आप उसको एनालाइज कीजिएगा, देखिएगा। बिना पेपर एनालाइज किए आप पेपर क्वालिफाई नहीं कर सकते। बिना पेपर को एनालाइज किए देखे कि क्वेश्चन कहाँ से आ रहे हैं। मेहनत कम करनी होती है, इतना नहीं पढ़ना होता, रटना नहीं होता डाटा वगैरह, ठीक है। एक बात और, आप जो बैठ के डाटा रटते रहते हैं, एम्प्लॉयमेंट पे आपने दस डाटा रट, रट लिया, जो अनएम्प्लॉयमेंट है इस पे आपका आठ दस डाटा हो गया, इतना नहीं याद करना है। एम्प्लॉयमेंट पर दो डाटा, अनएम्प्लॉयमेंट पर दो डाटा, फिस्कल डेफिसिट पर इस तरह पर, ऐसे करके ज़्यादा ज़्यादा नहीं, कम कम डाटा लिखोगे तुमको याद भी रहेगा और तुम उसको आंसर में इस्तेमाल भी कर पाओगे। समझ गए बात, क्लियर है? तो इसको कीजिएगा, इतना नहीं करना होता है, मेन अपने ज्ञान को इस्तेमाल करना होता है। आप में से अधिकांश लोगों के पास अच्छी खासी नॉलेज है, मगर उसको इस्तेमाल करना मेन होता है। तो करना क्या है, इस जो डाटा आपने लिखा है इसी को बार बार पढ़ो, बार बार पढ़ो, सोचो कहाँ इसको इस्तेमाल कर सकते हैं हम, है ना। इसको ब्रेनस्टॉर्मिंग कहते हैं। कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं मतलब क्या सर? इसका मतलब ये है कि किस तरह के क्वेश्चंस आएंगे जहाँ हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इस डाटा का, इस फैक्ट का। बात क्लियर है, समझ में आ गई बात?
ठीक है, अभी आपके पास फीडबैक का ऑप्शन आएगा, अच्छे से उसको दीजिएगा। सर ये लक्ष्मीकांत बंद हो गई किसी दिन तो क्या आई ए एस बनना मुश्किल हो जाएगा क्या? नहीं, ये ऐसा कुछ नहीं है। बात ये है कि आपको आत्मनिर्भर बनाने के लिए मैंने कई सारे जो इनिशिएटिव हैं वो लिए हैं। पहला, आपको जो वीडियो देखने का जो आदत लगा हुआ है इसको कम करने के लिए मैंने आपको किताब पढ़ने की आदत लगवाई है। उसमें मैं कितना सफल हो पाया हूँ वो तो आप ही जानते हैं। ठीक है, आप में से अधिकांश लोगों के पास एक किताब नहीं थी जब मैंने शुरू किया था। मैसेज करते थे, मेल करते थे, सर मेरे पास कोई किताब ही नहीं है। मैं पूछता था कि यार तुम फिर तैयारी कैसे करते हो, जब आपके पास कोई किताब ही नहीं तो तुम पढ़ते कैसे हो, है ना। तो उन्होंने फिर किताबें खरीदी, पढ़ना शुरू किया। उन्होंने कहा कि सर मुझे एक आत्मविश्वास आया, कॉन्फिडेंस आया, क्योंकि मैंने पढ़ना शुरू किया खुद से अच्छे से। खुद से जब पढ़ते हो ना गुरु, तो तुम्हें एक अच्छा सा फीलिंग आता है, आता है कि नहीं आता है? जब आप खुद से पढ़ते हैं कुछ, आपको अच्छा सा फीलिंग आता है कि हाँ आज पढ़ा है, आज मज़ा आया है, है ना? समझ गए बात? हम्म, ठीक है। तो ये बातें हो गई। हम लोग पढ़ रहे थे मानवाधिकारों के बारे में, ह्यूमन राइट के बारे में। जो लोग लेट ज्वाइन कर रहे हैं, आदत सुधार लो, नौ बजे आ जाओ। काफ़ी कुछ आपका छूटा है, फिर कहना मत कि सर बताया नहीं हमको। समय से एकदम नौ बजे पहुंच जाया करो, अलार्म लगा लिया करो। देखो दिव्यांशु ने अलार्म लगा लिया है सारे क्लास का, समझ गए? आप भी अलार्म लगा, आपको अगर क्लास अच्छी लगती हो तो आप लगा लेंगे, मुझे बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी इतना कि हाँ लगा लो लगा लो। ठीक है, चलो लिखो इसको। जिसको पढ़ना होता है ना वो बिना बोले करते हैं ये सब। ठीक है, चलिए, हमने पढ़ाया आपको मानवाधिकारों के बारे में। क्या बताया? अगर आप मानव हैं तो आपको कुछ, कुछ अधिकार दिए जाएंगे। ये चार तरह के होते हैं, ये चार जनरेशन, जैसे कहते हैं ना one G, two G, three G, four G, अभी फोर जी चल रहा है। ठीक है, तो क्या है आपका जो पहला जनरेशन है, आपका जो पहला जनरेशन है फर्स्ट जनरेशन, इसमें क्या है? इसमें सिविल और political right, civil and political अधिकार आते हैं इसमें, सिविल और पॉलिटिकल अधिकार आते हैं। कौन कौन से आते हैं सर? इसमें आपका आता है राइट टू लाइफ, लिखते चलो, right to life, right to a speech, right to property, Right to speech. अच्छा, जो हम बातें बताते हैं ना आपको, वो करते क्या है कि हम लोग जो कुछ दोस्त डिस्कस करते हैं चीज़ें एग्ज़ाम के बारे में, उसका हम आपको कंक्लूजन बताते हैं। फॉर एग्जांपल अजय है, राहुल है, मैं हूँ, आलोक है, तो हम लोग साथ में पढ़ा करते थे, तो सब बातें डिस्कस करते थे कि हाँ कैसे कैसे यहाँ पर चीज़ें करनी है। राइट टू प्रॉपर्टी, ठीक है। चलो दूसरा आ जाओ। जो अजय है, अजय जैन, अजय जैन का इस साल रैंक बारह है, पिछले साल रैंक एक सौ इकतालीस था। वो I P S में था, अभी आई ए एस में जाएगा और उसकी रैंक बारह है। इसके ऊपर राजस्थान का कोई नहीं है, तो इसको होम कैडर भी मिल जाएगा, होम कैडर भी इसको मिल जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत कब होती है? जब आपके रैंक के ऊपर आपके राज्य का कुछ बंदा और हो जो आपके मतलब आपके रैंक से अच्छा हो, ठीक है। हम्म चलिए सेकंड क्या है, ये आपका है सेकंड जनरेशन। हम्म इसमें क्या होता है, social and economic right, social and economic right. Sir आप खुद से पढ़ते थे ना? हाँ तो पढ़ते तो खुद से ही थे, यार दोस्त नहीं बनाए क्या? <laughs> खुद से पढ़ने का मतलब क्या है कि हम दिल्ली नहीं जाएंगे, पैसे नहीं लगाएंगे उतना, ठीक है। तो सेकंड वाले में क्या है, सेकंड वाले में आपका आएगा right to work, education, food, shelter, ठीक है। आपका सेकंड जनरेशन में क्या आएगा, right to work, right to work, food, education, ठीक है, shelter, right to food, right to education, right to shelter, बढ़िया। हम्म थर्ड आपका आता है right of collective, rights of collective, ये आपका थर्ड में आता है। राइट्स ऑफ मतलब आपको कम्युनिटी के कारण एक अधिकार मिलना है, राइट्स ऑफ कलेक्टिव, ये आपका थर्ड जनरेशन का अधिकार है, मानवाधिकार है। इसमें क्या आएगा जी, जैसे कि आपके जो सेक्सुअल माइनॉरिटीज हैं उनके अधिकार, ये कौन होते हैं, ट्रांसजेंडर्स, सेक्सुअल माइनॉरिटीज जो हैं उनके अधिकार, इनको उनकी कम्युनिटी के कारण ही अधिकार मिला है ना। अगर उनकी कम्युनिटी पर प्रताड़ना होती है तभी उनको अधिकार मिला है ना, ठीक है। राइट्स ऑफ सेक्सुअल माइनॉरिटीज, बढ़िया। दूसरा क्या है? Rights of ethnic minorities, rights of ethnic minorities, ठीक है। हम्म कंज्यूमर राइट है, rights of the disabled. Consumer right, आप कंज्यूमर एक कम्युनिटी बनाते हैं, आपने कोई सामान खरीदा, आपको ठग लिया गया, तो आप अपने अधिकारों का इस्तेमाल करते हैं, है ना। ज्योतिष जी स्क्रीनशॉट नहीं लेना है, कलम चलाना है, पेन चलाइए, ऐसा काम नहीं चलेगा, ठीक है। हाँ, rights of the disable, rights of the disabled. Hmm right of the collective में एक अधिकार और आता है, राइट टू क्लीन एनवायरनमेंट। लिखो right to right to clean environment, ठीक है। Right to clean and healthy, right to clean and healthy environment, ये आपका है थर्ड जनरेशन के अधिकार। लिख लिया इसको। हम्म ठीक है। और चलो आगे आ जाओ। अब आता है आपका चौथा, फोर्थ जनरेशन। फोर्थ जनरेशन के ह्यूमन राइट कौन कौन आते हैं इसमें, ठीक है। हाँ, इसमें ये आएगा जैसे कि आपका नेट न्यूट्रलिटी है, ठीक है ना, नेट नेट न्यूट्रलिटी है, आ, ये स्पेस को एक्सप्लोर करने का जो अधिकार है, right to explore cosmic space, ठीक है ना। और इसमें क्या आएगा, ठीक है, तो ये आपके हो गए फोर जनरेशन के आपके जो अधिकार हैं वो, ये आपके जो चार के अधिकार हैं वो आपको ध्यान में रखने हैं। ठीक है, इन्वायरमेंट तो पहले आ गया, इन्वायरमेंट पहले आ गया। इन्वायरमेंट आपका जो था वो थ्री जी वाले, टू जी वाले में ही आ गया, टू जी वाले में इन्वायरमेंट आ चुका है। Net neutrality, right R I G H T, right to explore cosmic space, right of future generations, ये आपके आते हैं फोर्थ जनरेशन ह्यूमन राइट में। जो लोग लेट से आए हैं वो टेलीग्राम चैनल चैनल पर ज्वाइन कर लेंगे। टेलीग्राम चैनल पर जाना, उसमें एक डिस्कशन ग्रुप है, किसी को बोलना कि भाई नोट्स दे दो, वो नोट्स आपको दे देंगे पिछली क्लास के। अगर किसी के हैंडराइटिंग अच्छी हो तो दया करना गरीबों पर, <laughs> उनको नोट्स प्रोवाइड कर देना। ठीक है, rights of future generation, sustainable rights, sustainable development, ये उनका अधिकार ही तो हो गया, हम उनके रिसोर्सेज ना खत्म कर दें। ठीक है, चलो ये बातें हो गई। अब हम आते हैं अपना जो फंडामेंटल राइट पढ़ रहे थे उसमें कंटिन्यू करते हैं आगे। समझ गए हमने क्या बताया था, फंडामेंटल राइट सैक्रोसैंक्ट नहीं है, परमानेंट नहीं है, इसको हम अमेंड कर सकते हैं। एक बात ये, पार्लियामेंट के द्वारा इनका जो इनका जो इम्पोजिशन है, एप्लीकेशन है, उसको हम रिस्ट्रिक्ट भी कर सकते हैं कुछ जॉब्स के लिए। फॉर एग्जांपल, आपके जो आर्म्ड फोर्सेज हैं, पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं, पुलिस फोर्सेज हैं, आपके जो इंटेलिजेंस, आपके जो जासूस एजेंसीज हैं, इंटेलिजेंस वाली, रॉ वगैरह, ठीक है, उन पर जो फंडामेंटल राइट है वो कम अप्लाई होता है, उनको मौलिक अधिकार थोड़े से कम किए जाते हैं। चलो एक काम करते हैं, आपको मैं समय देता हूं जरा सा, आप सबका स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो। ये पहली स्लाइड है, ये second slide, third slide, fourth slide.
हैंडराइटिंग गंदी होने का फ़ायदा एक और ये है कि जब तक आप सुन न लो मुंह से, वहाँ पर आपको समझ में नहीं आएगा कि क्या लिखा हुआ है, है ना। तो जब बोलता हूँ तभी आप लिख लिया कीजिए, वरना स्क्रीनशॉट के चक्कर में बाद में सोचेंगे कि लिखा क्या है, समझ गए? हाँ हाँ, article twenty one not given to, क्या बात कर रहे हैं? लिखिएगा application of of fundamental rights, ठीक है, to armed forces, paramilitary forces, police, intelligence agencies, ठीक है ना, can be restricted, can be restricted या एब्रोगेटेड, किसके द्वारा? By parliament. Law बना करके ये काम कर सकते हैं और कोई नहीं। सिंपल सा सवाल पूछेगा आपसे यूपीएससी प्रीलिम्स में ऐसा कि आर्म्ड फोर्सेस पर पैरामिलिट्री फोर्सेस को जो मौलिक अधिकार प्राप्त होते हैं उनमें परिवर्तन कौन कर सकता है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ या नन ऑफ the above? बताना। प्रधानमंत्री, president, chief of defence staff या फिर none of the above. None of the above, D is the correct answer, क्योंकि पार्लियामेंट करता है। बहुत अच्छी बात है, समझा आपने, बहुत बढ़िया। मुस्कान झा, क्या कैसे कैसे बोला प्रेसिडेंट आपने जी? ठीक है। और क्या है, अगर मार्शल लॉ फोर्स में है, अगर मार्शल लॉ फोर्स में है तो फंडामेंटल राइट को रिस्ट्रिक्ट कर सकता है, ठीक है। अगर मार्शल लॉ फोर्स में है तो क्या कर सकता है, क्या कर सकता है? फंडामेंटल राइट को रिस्ट्रिक्ट कर सकता है। बढ़िया, ठीक। हम्म मार्शल लॉ का मतलब होता है मिलिट्री रूल, मिलिट्री रूल कहते हैं इसको, ताकि जो लॉ एंड ऑर्डर है उसको रिस्टोर करने के लिए, लॉ एंड ऑर्डर को लॉ एंड ऑर्डर को रिस्टोर करने के लिए आर्टिकल चौंतीस के अंतर्गत। बहुत अच्छे, ठीक है। कुछ जो आपके मौलिक अधिकार होते हैं वो सेल्फ इन्फोर्स इन्फोर्सेबल होते हैं, सेल्फ एग्जीक्यूशनरी होते हैं, मतलब कि वो केवल लिख दिया तो मौलिक अधिकार आपको मिल गया, मगर कुछ जो आपके मौलिक अधिकार हैं उसको देने के लिए लॉ बनाना पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल आर्टिकल सेवनटीन, अनटचेबिलिटी को अबॉलिश कर दिया गया है, मगर इसके लिए एक लॉ बनाया गया है, तभी यह अधिकार आपको मिला है। वैसे ही एक और एग्जाम्पल दो मुझे, ये एग्जाम्पल सबको पता है, एक और एग्जाम्पल दीजिए जिसके लिए हमको लॉ बनाने की जरूरत है, दे पाओगे? नाइनटीन तो मिल जाता है ऐसे ही, ना ना। Right to education twenty one A, आपको जो शिक्षा का अधिकार दिया गया है बच्चे, बहुत अच्छे कस्तूरी, बहुत, हाँ दैदीप्य, आप समझ गए, ठीक है। तो यहां पर आपका जो शिक्षा का अधिकार है इसको देने के लिए क्या किया जाता है, एक कानून पास किया गया है पार्लियामेंट के द्वारा। और एक बात ध्यान सुनिएगा, फंडामेंटल राइट को इंप्लीमेंट करने के लिए जो लॉ होगा वो केवल और केवल पार्लियामेंट ही पास कर सकता है। फंडामेंटल राइट को इंप्लीमेंट करने के लिए जो लॉ बनेगा उसे केवल और केवल पार्लियामेंट ही पास करता है, कोई राज्य का विधानसभा नहीं। अगर पार्लियामेंट पास करेगा तो देश के सभी नागरिकों को वो अधिकार मिलेगा, पॉलिटिकल इक्वालिटी पैदा होगी। अगर राज्य का विधानसभा को दे देते हम ये अधिकार तो एक राज्य को ज्यादा अधिकार होता, दूसरे राज्य के लोगों को कम अधिकार होता, जैसा कि यू एस ए में होता है, जैसा कि यू एस ए में होता है वैसा हमारे यहाँ नहीं है। समझ गए बात? ठीक है, बढ़िया। चलो अब बारी आती है हमारे सारे आर्टिकल्स की। ये बताओ फंडामेंटल राइट कौन सा आर्टिकल से कौन से आर्टिकल तक है?
बारह से पैंतीस, बहुत शानदार, एकदम धमाकेदार। चलो हम करें क्या, हम आर्टिकल वाइज चीज़ों को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आर्टिकल नंबर बारह, आर्टिकल बारह ये कहता क्या है कि पार्ट, संविधान का जो पार्ट थर्ड पार्ट थ्री है, संविधान के पार्ट थ्री में ही फंडामेंटल राइट है ना। पार्ट थ्री में जो स्टेट टर्म इस्तेमाल हुआ है उसका मतलब क्या है, ये स्टेट को डिफाइन करता है। एक बात याद रखिएगा, स्टेट अगर स्मॉल में लिखा रहे तो वो बिहार, यूपी ये सब है, ये राज्य है। यही स्टेट अगर कैपिटल में लिखा रहे तो ये राष्ट्र है। समझ गए बात? लिख लो। ये वाला एस स्मॉल है, ये वाला एस कैपिटल है। तो आर्टिकल बारह जो है वो स्टेट को डिफाइन करता है। कल से करते हैं क्या कोशिश, कल से हम एक क्लास को दो क्लास में डिवाइड कर देंगे, ठीक है। एक क्लास शुरू करके एक क्लास कर देंगे, वैसे दोनों फंडामेंटल राइट ही पढ़ाएंगे, ठीक है। हम्म चलो कुछ कारण है बताएंगे आपको। तो यहाँ पर आपको जो आर्टिकल बारह है वहाँ पर हम डिफाइन करते हैं स्टेट को। हाँ नहीं नहीं क्लास होगी, कोई दिक्कत नहीं है, क्लास आपको लंबी मिलेगी। इससे एक ही क्लास में लंबा करने का जो लिमिटेशन होता है, इसी कारण से अलग अलग क्लास में, मतलब कि लगातार नौ बजे क्लास शुरू हुई तो नौ से पौने दस या दस बजे तक एक क्लास हो जाएगी, फिर उसके बाद तुरंत दो मिनट में हम लोग नई क्लास शुरू कर देंगे, ऐसा करके। हाँ हाँ ठीक है। चलो क्या कहता है, ये कहता है कि जो आपका केंद्र में, यूनियन में जो आपका यूनियन गवर्नमेंट है, यूनियन गवर्नमेंट है, पार्लियामेंट है, ये कहलाएगा स्टेट। स्टेट गवर्नमेंट है और स्टेट लेजिस्लेचर है, ये कहलाएगा स्टेट, ठीक है। और क्या है, सभी लोकल अथॉरिटीज, सभी लोकल अथॉरिटीज आपके स्टेट कहलाएंगी। सभी संवैधानिक, वैधानिक, एग्जीक्यूटिव बॉडीज, सभी कॉन्स्टिट्यूशनल, स्टैच्यूटरी नॉन स्टैच्यूटरी जो बॉडीज हैं वो सभी स्टेट कहलाएंगी। हम्म और लोकल अथॉरिटी का मतलब क्या है? पंचायत है, म्युनिसिपैलिटी है, डिस्ट, ये डिस्ट्रिक्ट बोर्ड्स हैं, डेवलपमेंट बोर्ड्स हो गए, ये सारे, ठीक है। आपके जो पीएसयूज हैं, पब्लिक सेक्टर यूनिट हैं, वो भी आपके स्टेट ही कहलाएंगे क्योंकि वो सरकार का अंग है, सरकारी कंपनी है, ठीक है। यहां पर आपको दो बातें नोट करनी है एक्स्ट्रा, इसमें आपको दो बातें एक्स्ट्रा नोट करनी है। क्या बातें हैं? सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि ऐसा कोई प्राइवेट बॉडी जो सरकार के एक अंग की तरह काम कर रहा हो वो भी स्टेट कहलाएगा। समझ गए? वो भी स्टेट कहलाएगा। प्राइवेट सेक्टर का प्राइवेट सेक्टर का कोई भी बॉडी अगर वो सरकार के एक अंग की तरह काम कर रहा है, मान लो कि किसी प्राइवेट कंपनी ने पुल बनाने का ठेका लिया है, सरकारी कंपनी ने पुल बनाने का ठेका लिया है और वो पुल किसी कारण से आपके फंडामेंटल राइट को वायलेट कर देता है, ठीक है, तो क्या कहेंगे? वो आप सरकार पर केस फाइल कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, तो वो जो ठेकेदार वाला जो कंपनी है ना, वो स्टेट कहलाएगा। पीएसयू का मतलब होता है पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। अरे सरकारी कंपनी बाबू, सरकारी कंपनी, ठीक है, S B I, P N B, आपका इधर जो कंपनीज हो गए, एयर इंडिया, ये सब, ठीक है। अगर आपको पी नहीं पता मतलब हमारी क्लास में नहीं आते। <laughs> पी मतलब पार्लियामेंट, शॉर्ट में लिखते हैं पी मतलब पार्लियामेंट, सी मतलब कॉन्स्टिट्यूशन। लिखने में समय लगता है ना, आप लिख लेंगे, ठीक है। स्टेट लेजिस्लेचर, स्टेट लेजिस्लेचर, इसीलिए मैं कहता हूं सुनते टाइम ही लिख लिया करो। एफ आर मतलब फंडामेंटल राइट। <laughs> ठीक है, चलो। सुप्रीम कोर्ट ने एक बात कही थी, हाँ जो मैंने बात बताई उसे सुप्रीम कोर्ट ने ही कही थी। एक केस आया था जिसे कहते हैं अजय हासिया केस। एक केस आया था उन्नीस सौ इक्यासी में, ये लक्ष्मीकांत में नहीं है, लिख लो इसको।
अजय हासिया केस उन्नीस सौ इक्यासी, ठीक है। इसमें कहा रहा है कि अगर कोई बॉडी सॉवरेन फंक्शन करता है, अगर कोई बॉडी सॉवरेन फंक्शन परफॉर्म करता है, if a body perform sovereign function, sovereign function, ठीक है, functions of the government, of the government, अगर ये एक स्टेट के इंस्ट्रूमेंट की तरह यूज होता है, if it is used as an instrument of the state। मैंने कल कहा था आपको कि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट जो मैंने कंपाइल किए थे ना, मैं आपको सब पढ़ाऊंगा जहां जहां पर जरूरत होगी। यहां जरूरत पड़ गई, मैंने आपको पढ़ा दी, आपको अब याद भी रहेगा कि अजय हासिया केस उन्नीस सौ इक्यासी का था ये वाला, ठीक है। हम्म अगर ये सब्सटेंशियली फाइनेंस्ड है गवर्नमेंट के द्वारा, if it is substantially financed by the government, मतलब उसको फंडिंग मिली है गवर्नमेंट से, अच्छी खासी फंडिंग मिली है गवर्नमेंट से, ठीक है। सब्सटेंशियली फाइनेंस्ड या कंट्रोल्ड, कंट्रोल्ड भी लिख लो, फाइनेंस्ड या कंट्रोल्ड, फाइनेंस्ड कंट्रोल्ड दोनों, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर कोई बॉडी सोवरेन फंक्शन परफॉर्म करेगा, फॉर एग्जांपल B C C I, B C C I क्या है, वो सोसाइटीज एक्ट के अंतर्गत बना हुआ है, मगर वो देश की टीम का प्रतिनिधित्व करता है, करता है कि नहीं करता है? प्राइवेट है मगर देश की कंपनी का प्रतिनिधित्व करता है, मतलब क्या है, वो स्टेट में आएगा। इसीलिए बी सी सी आई को आर टी आई के अंतर्गत लाने की बात कही जा रही थी। क्या समझे? क्रिकेट देखते हो इतना, कभी सोचे हो कि बी सी सी आई सरकारी कंपनी प्राइवेट कंपनी है? देश की टीम को लीड करता है बी सी सी आई, देश को रिप्रेजेंट करता है बाहर में, सोचा है कभी आपने?
सोवरेन फंक्शन परफॉर्म कर रहा है वो क्या है? स्टेट है, उसको आरटीआई के अंतर्गत लाना चाहिए। ठीक है, ऐप बहुत परेशान करता है <laughs> क्या कहें, डेवलप कर रहे हैं वो थोड़े थोड़े धीरे धीरे। ऐप में बोला करो ना, चैट का ऑप्शन होता है ऐप में, बोलो उनको कि ऐप तुम्हारा ऐप ठीक नहीं चलता, बेकार है, कूड़ा है, बोलोगे तभी तो पता चलेगा उसको। ठीक है सर, आपकी क्लास डीजीपी कोतवाली क्या लिखा है? <laughs> डीजीपी सिटी कोतवाली इंदौर ने भी ज्वाइन किया है। <laughs> ठीक है, बढ़िया, तो ये बातें हो गई। ठीक है, चलो अगला आर्टिकल कौन सा है हमारा? अगला आर्टिकल आपका है तेरह। ये हमने पढ़ लिया अनुच्छेद नंबर बारह, अब हम पढ़ेंगे अनुच्छेद नंबर तेरह, आर्टिकल थर्टीन। आर्टिकल थर्टीन अगले आर्टिकल से आपका शुरू हो जाएगा राइट टू इक्वालिटी वगैरह। ठीक है, ये कहता है लॉ का मतलब क्या होता है। कहता है कि कोई भी लॉ, कोई भी लॉ जो फंडामेंटल राइट को वायलेट करेगा वो वॉइड करार दे दिया जाएगा। ध्यान सुनिएगा, संसद का, विधानसभाओं का कोई भी लॉ जो फंडामेंटल राइट को वायलेट करता हो वो स्ट्राइक डाउन कर दिया जाएगा, वो वॉइड करार दे दिया जाएगा। ठीक है, ये जुडिशियल रिव्यू का जो सिस्टम है वो प्रोवाइड करता है। सुप्रीम कोर्ट पार्लियामेंट के लॉज को, विधानसभा के लॉज को रिव्यू कर सकता है, वो देख सकता है कि क्या आपका ये जो लॉ है क्या फंडामेंटल राइट को वायलेट कर रहा है क्या। अगर कर रहा है तो स्ट्राइक डाउन कर देगा, अगर नहीं कर रहा है तो रहने देगा। ठीक है, आर्टिकल बत्तीस आपको सुप्रीम कोर्ट सीधे जाने की इजाजत देता है। आर्टिकल बत्तीस के अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट को पर अधिकार दिया गया है जुडिशियल रिव्यू का। ठीक है, और दो सौ छब्बीस हाई कोर्ट पर, हाई कोर्ट का जो जुडिशियल रिव्यू का पावर है वो कहीं ज्यादा ब्रॉड है सुप्रीम कोर्ट से। क्यों सर? सुप्रीम कोर्ट केवल फंडामेंटल राइट को इन्फोर्स करने के लिए रिट पास कर सकता है, ठीक है। मगर मैं बात कर रहा हूं रिट जुडिशन की, मैं बात कर रहा हूं रिट जुडिशन की। सुप्रीम कोर्ट केवल फंडामेंटल राइट को एनफोर्स करने के लिए रिट जारी कर सकता है, मगर हाई कोर्ट फंडामेंटल राइट के लिए भी और दूसरे अधिकारों के लिए भी, दोनों अधिकारों को एनफोर्स करने के लिए वो रिट जारी कर सकता है। बात समझ गए? क्लियर है? हम्म सर सी ए ए पर केस हो सकता है कि नहीं? बिल्कुल सी ए ए पर केस हुआ है और और वहां पर सबमिट भी है सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है ना। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट जो है उस पर केस फाइल हो चुका है। हाँ, हाई कोर्ट का रिट का पावर ज्यादा ब्रॉड है, हाई कोर्ट पावरफुल नहीं है सुप्रीम कोर्ट से। क्या तुम लोग समझ लेते हो? हाई कोर्ट का जो रिट का पावर है ना वो ज्यादा ब्रॉड है सुप्रीम कोर्ट से, बस इतना ही। ठीक है, क्लियर है बात? हाँ, अच्छा आंसर कैसे लिखें, शुरू कैसे करें आंसर, ये सारी बातें आपको बताते हैं डेली टारगेट में। टेलीग्राम वाला जो लिंक मैंने दिया है उसको ज्वाइन करना, उसमें छोटा सा वीडियो मिलेगा पाँच मिनट का, उसको देखना, आपका जो जीवन है बदलेगा आज से। ठीक है ईश्वरी, कोई बात नहीं, रिकॉर्डिंग मौजूद रहती है, उसको देख लीजिएगा अगर ज़्यादा छूट जाए तो, ठीक है ना। हाँ, सुखी हो जाओगे। <laughs> हाँ ठीक है। तो यहां पर आर्टिकल थर्टीन कहता है कि all the laws, all the laws inconsistent, inconsistent, ठीक है ना, विथ the fundamental right, ये वॉइड करार दे दिया जाएगा, ये वॉइड करार दे दिया जाएगा। क्लियर है? यहां पर ये जो टर्म इस्तेमाल हुआ है लॉ का, ये बहुत ही मुश्किल खड़ा कर दिया। जो लीडर्स थे, जो लोग थे, उनके में बात चली कि सर लॉज का मतलब क्या है, लॉज का मतलब क्या है, पार्लियामेंट का लॉ, राज्य का विधानसभा का लॉ, ये दोनों तो हैं ही, क्या संविधान अमेंडमेंट एक्ट भी लॉ है क्या? तो हम जब आगे पढ़ेंगे तो हम बताएंगे, ठीक है ना। जब हम अमेंडेबिलिटी ऑफ फंडामेंटल राइट पढ़ेंगे तो आपको हम बताएंगे, ठीक है। जैसे कि जैसे कि आपका जो सज्जन सिंह है, देखो शंकर प्रसाद केस से लेकर के सज्जन सिंह केस तक के, शंकरी प्रसाद केस से सज्जन सिंह केस तक के आपका जो सुप्रीम कोर्ट का ये मत था कि जो लॉ है टर्म, ये संविधान अमेंडमेंट एक्ट को इंक्लूड नहीं करता। ठीक है, हाँ लिखिएगा। अब आ जाओ कोर्ट के जजमेंट पर, क्या कहा था उन्होंने। शंकरी प्रसाद केस से, शंकरी प्रसाद केस से सज्जन सिंह केस उन्नीस सौ पैंसठ, ठीक है, यहां तक सुप्रीम कोर्ट का मत यह था कि संविधान अमेंडमेंट एक्ट जो है वो लॉ नहीं है। संविधान अमेंडमेंट, अच्छा आपका सी ए ए का मतलब संविधान अमेंडमेंट एक्ट था, सिटीजन वाला नहीं था, है ना। हाँ, संविधान अमेंडमेंट एक्ट ये लॉ नहीं है, लॉ के अंतर्गत नहीं आता, इसीलिए फंडामेंटल राइट अमेंडेबल है, अमेंडेबल है मतलब फंडामेंटल राइट को हम लोग एब्रोगेट। सुनो ध्यान से समझो, इसने क्या कहा कि अगर कोई लॉ फंडामेंटल राइट को वायलेट करेगा तो उसको हम वॉइड करार दे देंगे, उसको हम स्ट्राइक डाउन कर देंगे। कोर्ट ने कहा चूंकि संवैधानिक अमेंडमेंट एक्ट लॉ है ही नहीं तो वो इनकंसिस्टेंट होने का सवाल ही नहीं उठता, क्योंकि वो लॉ ही नहीं है, उस पर अप्लाई ही नहीं होता, इसीलिए वो एब्रोगेट कर सकता है। मगर गोलखनाथ केस में क्या कहा गया? गोलखनाथ केस इसके दो साल बाद आया था। गोलखनाथ केस उन्नीस सौ सड़सठ में आया था, उन्नीस सौ सड़सठ में आया था। इसने क्या बोला? इसने छः पाँच ग्यारह जज थे इसमें, इसमें ग्यारह जज थे, छः थे पक्ष में, पांच थे विपक्ष में। छः पाँच का जो रेशियो है, मेजोरिटी है, उससे जजमेंट दिया गया था। उन्होंने ये कहा कि जो फंडामेंटल राइट हैं उसको आप अमेंड नहीं कर सकते। इन्होंने कहा कि fundamental right is not not amendable. ये सारी बातें हम लोग दोबारा सीखेंगे जब हम लोग अमेंडेबिलिटी ऑफ फंडामेंटल राइट को अंतिम में डिस्कस करेंगे। अभी मैं बता दे रहा हूं मोटा मोटी कि शंकरी प्रसाद केस से लेकर के सज्जन सिंह केस तक के ये कहना था कोर्ट का कि लॉ के अंतर्गत संवैधानिक अमेंडमेंट एक्ट नहीं आता, इसी कारण से फंडामेंटल राइट को अमेंड कर सकते हैं। गोलखनाथ वाले में क्या बोला, ना बाबू अमेंड नहीं करना है। इसके बाद आया क्या, twenty fourth constitutional amendment act. इसके बाद आया twenty fourth constitutional amendment act. इस एक्ट को चैलेंज किया गया सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में केस चला। सुप्रीम कोर्ट में जो केस का नाम था वो कौन सा केस था, बहुत ही भयंकर केस है, बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है, केशवानंद भारती केस। बहुत अच्छे, केशवानंद भारती केस में यह कहा गया कि संविधान का हर पार्ट अमेंडेबल है, पूरा का पूरा संविधान अमेंडेबल है, फंडामेंटल राइट इंक्लूडिंग। बस ये ध्यान देना कि तुम बेसिक फीचर को ना अमेंड कर दो, ठीक है, बेसिक फीचर को अमेंड मत कर देना, केवल ये बात तुम ध्यान देना, ठीक है। चलो, तो एक जो सीक्वेंस है, हम ये सीक्वेंस एक बार क्लियर कर लेते हैं। ध्यान से सीक्वेंस को देखिएगा। पहले क्या आया, शंकरी प्रसाद केस, ठीक है ना, फिर आया सज्जन सिंह केस उन्नीस सौ पैंसठ का। इसमें क्या कहा गया, फंडामेंटल राइट अमेंडेबल, ठीक है। फिर आया गोलक, गोलखनाथ केस नाइनटीन सिक्सटी सेवन। क्या कहा गया, सीक्वेंस बना लो इस तरह से। क्या कहा गया, फंडामेंटल राइट not amendable, ठीक है। सड़सठ के बाद ट्वेंटी फोर्थ संवैधानिक अमेंडमेंट एक्ट पास हुआ। ट्वेंटी फोर्थ संवैधानिक अमेंडमेंट पास हुआ था उन्नीस सौ इकहत्तर में, ठीक है ना। इसको चैलेंज किया गया सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में जो केस चला, ठीक है, क्या कह रहे हो, ठीक तो है, छियासठ का बोला नहीं, देखो यहां पे पैंसठ पैंसठ सड़सठ छियासठ कहां लिखा हुआ है मुस्कान झा जी, <laughs> सड़सठ है, पैंसठ है, है ना, ठीक है। चलो यहां पर पैंसठ में, सड़सठ में, इकहत्तर में आपका ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट पास हुआ। इस एक्ट को चैलेंज किया गया केशवानंद भारती केस में, केशवानंद भारती केस में, ठीक है, वर्सेस स्टेट ऑफ केरला, ठीक है। ये केस कब हुआ था? उन्नीस सौ तिहत्तर में। ये केस आया था उन्नीस सौ तिहत्तर में। इसमें कहा गया फंडामेंटल राइट तुम छोड़ो, पूरा का पूरा संविधान अमेंडेबल है, पूरा का पूरा संविधान अमेंडेबल है। बस ध्यान देना एक बात कि आप जो बेसिक फीचर हैं, ठीक है, आपके मॉनिटर का, अरे कल तो ऑर्डर किया है यार, अभी आने में समय लगेगा ना, आने में समय लगेगा, ठीक है, बढ़िया। तो ये बातें हुई आपकी जो आ, ये आर्टिकल थर्टीन है उसकी। आर्टिकल थर्टीन में तो एक बात और सुनना, आर्टिकल थर्टीन में क्या कहा गया है कि कोई भी लॉ, कोई भी कस्टम जिसमें लॉ का पावर हो, कोई भी कस्टम जिसमें लॉ का पावर, फॉर एग्जांपल शबरीमाला वाला इशू, शबरीमाला वाला जो था ट्रिपल तलाक जो है, ये कोई लॉ थोड़े है ट्रिपल तलाक, ये कस्टम है। ट्रिपल तलाक वाला कस्टम है, कस्टम में लॉ का पावर आ गया, इसीलिए वो उसको स्ट्राइक डाउन किया गया। ध्यान सुनिएगा, जो ट्रिपल तलाक था इसी को बोलते हैं ब्रेनस्टॉर्मिंग, जो हम कर रहे हैं ना अभी, जो हम कर रहे हैं उसको हम बोलते हैं एनालिसिस, इसी को बोलते हैं हम लोग ब्रेनस्टॉर्मिंग। कहीं किताब में लिखा हुआ नहीं है, हम डिस्कस कर रहे हैं इसको आपस में। जो ट्रिपल तलाक ये क्या है? ये कस्टम है, ये कोई लॉ में लिखा हुआ नहीं है, मगर चूंकि ये कस्टम है, इसमें लॉ का पावर है और ये आपके फंडामेंटल राइट को वायलेट कर रहा है, इसीलिए इसको वाइड करार दे दिया गया। कोई दिक्कत है बताओ मुझे, कोई दिक्कत है यहां तक के जो चक्कर चला? ट्रिपल तलाक कस्टम है मगर उसमें लॉ का पावर है, लॉ का पावर है। क्यों? क्योंकि समाज में उसको इतना बना दिया गया, लॉ के अंतर्गत आ गया वो, चूंकि वो लॉ के अंतर्गत आ गया और वो फंडामेंटल राइट से इनकंसिस्टेंट है, वायलेट कर रहा है, तो उसको हम वॉइड करार दे सकते हैं। इसीलिए ट्रिपल तलाक को स्ट्राइक डाउन किया गया, सबरीमाला को स्ट्राइक डाउन किया गया, ठीक है, बढ़िया। कई सारे और भी ऐसे काम हुए हैं जहां पर कस्टम को स्ट्राइक डाउन किया गया है।
ठीक है, तो यहां पर क्या कहा गया, लॉ में क्या क्या आएगा, लॉ में क्या क्या आएगा। लॉ आर्टिकल थर्टीन में जो लॉ है ना बाबू, इसमें क्या क्या आएगा। आर्टिकल थर्टीन का जो लॉ है इसमें क्या क्या आएगा, सभी परमानेंट लॉ, सभी परमानेंट लॉ। जितने लोग भी अभी देख रहे हैं टेलीग्राम चैनल सब ज्वाइन कर लेना, मेरी एक क्लास नहीं छूटेगी तुम्हारी, ठीक है। टेलीग्राम चैनल पर मैं हर क्लास का लिंक आधे घंटे पहले पेस्ट कर देता हूं और सुबह बता दूंगा। जैसे कि आज मैं बताता हूं आपको कि, कि अभी दोपहर में बारह बजे से क्लास है आपकी करंट अफेयर की, छः बजे शाम को क्लास है आपकी साइंस एंड टेक की, ठीक है। मैंने कहा था मैं मॉर्निंग में आपको बता दूंगा क्लास के बारे में, मैंने बता दिया, ठीक है। टेलीग्राम चैनल सब ज्वाइन कर लेना। आपको एक बात और, जो बैच है शुरू हुआ है तीन अगस्त से, उसको ज्वाइन कर लेंगे, S N live referral code है। चलो, परमानेंट लॉ मतलब क्या सर? जो लॉ बनाया गया है पार्लियामेंट के द्वारा, जो लॉ बनाया गया है स्टेट लेजिस्लेचर के द्वारा, ये दोनों वीडियो यूट्यूब पर है, ठीक है। टेलीग्राम चैनल पे सबका लिंक मिल जाएगा। अरे कितनी बार कहूं मेरे दोस्त, समझ में नहीं आता। टेलीग्राम पर मेरे सारे वीडियोस का लिंक एक साथ मिल जाएगा, सब एक जगह पर है। इसीलिए तो बनाया है टेलीग्राम, काहे के लिए बनाया है, ठीक है। यहाँ पे आपका जो पार्लियामेंट है, स्टेट लेजिस्लेचर है, दोनों के लॉ पहले आप आपके परमानेंट लॉ कहलाते हैं। ऑर्डिनेंस, ऑर्डिनेंस, टेम्पोररी लॉ, ये तो हो गया। ऑर्डिनेंस पास करने का अधिकार आपका प्रेसिडेंट को और गवर्नर दोनों का है, पता है ना? हाँ, एक सौ तेईस और दो सौ तेरह अनुच्छेद जो मेन मेन है केवल वही याद करना है, पूरा संविधान रट के नहीं बैठना है। करते क्या है देखो, आपको जो पढ़ाते हैं ना सर, आप जो कहते हैं कि केवल लक्ष्मी से नहीं, लक्ष्मी के अलावा जो डी डी बसु है इसका भी आपको मैटर मिलता है। फॉर एग्जाम्पल आपको मैंने जो पढ़ाया अभी यहाँ पर ह्यूमन राइट, ये सब लक्ष्मीकांत में नहीं लिखा हुआ है। ह्यूमन राइट के चार जनरेशन कहाँ लिखा हुआ था, है क्या? पढ़ के देख लो लक्ष्मीकांत, ठीक है। तो करते क्या है, आपको लक्ष्मी के अलावा डी डी बसु और ये जो किताब आती है एस पी बख्शी वाली, ये भी आपको यहाँ पर इंक्लूड करते हैं, तब जाके इतना धुआंधार लेक्चर बनता है। मेहनत लगती है इसमें, ठीक है, तो फायदा उठाओ, समझ गए? हाँ बढ़िया, हो गई बात।
तो यहां पर आपका जो परमानेंट लॉ है, टेम्पोररी लॉ है, इसके अलावा कोई भी एग्जीक्यूटिव का लॉ हो, एग्जीक्यूटिव का लॉ मतलब क्या, कोई भी एग्जीक्यूटिव ऑर्डर हो, बाय लॉ हो, एग्जीक्यूटिव का लॉ हो, बाय लॉ हो, रेगुलेशन हो, रेगुलेशन हो। अच्छा, आ, आपका बाय लॉ रेगुलेशन ये ऑर्डर हो गया। इसमें आपका कोई भी कस्टम तो मैंने बता ही दिया, कोई भी आपका कस्टम हो। इसके अलावा आ, अगर गवर्नमेंट कोई नोटिफिकेशन जारी करती है, वो भी नोटिफिकेशन जारी करती है, वो भी इसमें आएगा। बढ़िया बात, समझ गए, वो भी इसमें आएगा। ठीक है, बायलॉ बनाया जाता है लॉ के बाद। देखो, एक होता है आपका डेलीगेटेड लेजिस्लेशन, नाम सुना है आपने, एक नाम सुना होगा आपने डेलीगेटेड, डेलीगेटेड लेजिस्लेशन। इसमें करता क्या है, पार्लियामेंट लॉ का खाली ढांचा बता देता है कि इस लॉ में ये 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 बातें होंगी। मेन लॉ में मेन लॉ में उसने कुछ पॉइंट बता दिया कि इसमें ये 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 होना चाहिए। अब क्या करेगा, जो एग्जीक्यूटिव होगा, जो ब्यूरोक्रेट होंगे, वो इसमें अपने अनुसार से रूल्स बनाएंगे। For example R T I act एक है, R T I act rules दूसरा है। एक्ट को इंप्लीमेंट करने के लिए रूल्स बनाए जाते हैं। समझ गए बात? एक्ट को इंप्लीमेंट करने के लिए रूल्स बनाए जाते हैं। For example right to education act, right to education rules, हर कानून बनने के बाद उसको इंप्लीमेंट करने के लिए उसके रूल्स बनाए जाते हैं। एक एग्जाम्पल और ले लो, disaster management act, disaster management act, इस एक्ट को इंप्लीमेंट करने के लिए डिजास्टर मैनेजमेंट रूल्स बनाए जाते हैं। समझ गए बात? तो डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट, रूल्स और पॉलिसी तीनों पढ़नी है। डिजास्टर मैनेजमेंट जीएस थ्री में आपको तीनों चीजें पढ़नी है। ठीक है, मेन लॉ का मतलब है जो पार्लियामेंट ने बनाया है। मेन लॉ का मतलब क्या है? जो पार्लियामेंट ने, जो राज्य की विधानसभा ने बनाया है। समझ गए बात?
ठीक है, जो भी दोस्त लेट से ज्वाइन कर रहे हैं, आप करना क्या, लेक्चर को पीछे करना या आप क्लास वन से शुरू करना फंडामेंटल राइट का। कल इसकी पहली क्लास हुई थी, आपको जितना फ़ायदा होगा आपको पता चल जाएगा कि आपको कितना फ़ायदा हो रहा है। अगर आपको क्लास से फ़ायदा हो रहा है तो आप अगली क्लास देखिए, नहीं फ़ायदा हो रहा है तो मत देखिए, मगर आपको मज़ा आएगा। आप इतना कुछ सीख जाएंगे एक घंटे में कि आपका पूरा दिन बढ़िया जाएगा, पूरे कॉन्फिडेंस में गुजरेगा। देखो सुबह सुबह जब एक घंटा पढ़ लेते हैं ना, नौ बजे से दस बजे तक के अगर आप एक घंटा अच्छे से पढ़ लेते हैं तो पूरा दिन आपका अच्छा जाता है, पूरे दिन आपका एनर्जी रहता है कि हाँ हमने पढ़ा है, अब हम और पढ़ेंगे। एग्जीक्यूटिव, ये एग्जीक्यूटिव है, ये एग्जीक्यूटिव है, कार्यकारिणी, ठीक है, क्लियर है, बढ़िया। तो आपका जो आर्टिकल नंबर इसमें आ, मैंने बता दिया, केस भारती को बता दिया मैंने, सब जो केस थे मैंने सब बता दिया ना, जो भी केस थे इसमें जुड़े हुए लॉ वाला, हाँ बता दिया, ठीक है ना। शंकरी प्रसाद केस, सज्जन सिंह, गोलकनाथ चौबीस और केशवानंद भारती केस। बढ़िया, लाइन से रटना जरा भी नहीं है, रटना जरा भी नहीं है, बस सीक्वेंस याद रखिए, क्रोनोलॉजी समझिए, समझ गए बात? हाँ, भूल भूल तो जाते हैं, पॉलिटी भूल जाते हैं लोग, फैक्ट होते हैं ना ज़्यादा, इसीलिए तो पढ़ा रहे हैं इसमें, ठीक है, बढ़िया। तो ये हुई बातें। जो बैच है तीन अगस्त से शुरू हुआ है आपका करंट अफेयर का, S N live referral code है, वन ईयर का बैच, टू ईयर का बैच भी शुरू हुआ है, और भी है बैच हमारे वन ईयर टू ईयर के बैच आने वाले हैं तुरंत सात दिन आठ दिन में। तो जिनको ज्वाइन करना होगा वो ज्वाइन कर लेंगे। S N live referral code है, कोड को यूज़ करके मुझे मैसेज कर देना। हमारा एक पर्सनल प्राइवेट ग्रुप है जहां पर आपको जो है ना गाइडेंस दिया, मतलब गाइडेंस मतलब क्या, यहाँ पर आपका जो मॉक टेस्ट है वो सॉल्व करवाते हैं, आपका जो आंसर राइटिंग प्रैक्टिस का जो आंसर है ना वो हम लोग इसको इवेलुएट करते हैं, ठीक है। चलिए बढ़िया, क्वेश्चन बॉक्स कह रहे हैं, क्वेश्चन बॉक्स में क्या है, सुमन ने भेजा है कुछ, क्या है ये, इतना छोटा कैसे दिखेगा, एस्चुअरी फॉर्मेशन, क्या बताना है इसमें, ये तो शंकर का लग रहा है ये वाला एस्चुअरी वाला, ठीक है। मौलिका ने नोट्स बनाया है, बहुत ही बढ़िया, अरे वाह शानदार, हैंडराइटिंग तो अच्छी है, ठीक है।
प्राइवेट अथॉरिटी पर अप्लाई होगा सर? हाँ जी, प्राइवेट अथॉरिटी पर भी अप्लाई होगा, ठीक है ना। मगर आर्टिकल थर्टी तो लॉ से है ना जी, आर्टिकल बारह तुम कहना चाहते होगे, तुम इसको आर्टिकल बारह कहना चाहते होगे क्योंकि बारह में स्टेट को डिफाइन किया गया है और आर्टिकल थर्टीन में लॉ को बताया गया है, समझ गए? तुम आर्टिकल बारह कहना चाहते होगे। हाँ, प्राइवेट अथॉरिटी अगर गवर्नमेंट का काम करेगा तो वो स्टेट के अंतर्गत आएगा, ठीक है। सर एडहॉक क्या होता है प्लीज? एडहॉक का मतलब होता है काम चलाओ, अगर काम है तो बना, काम खत्म तो उसको उसको कैसे कर दिया। फॉर एग्जाम्पल आपकी जो पार्लियामेंट्री कमेटी होती है वो दो तरह की होती है। पार्लियामेंट्री जो कमेटी होती है ये दो तरह की होती है, एक होता है आपका एडहॉक, काम चलाओ, काम हुआ, काम खत्म, कमेटी खत्म। दूसरा होता है परमानेंट या फिर स्टैंडिंग कमेटी, इसमें चुनाव हर साल होता है, standing committee of the parliament, ठीक है, बढ़िया। टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है। आपकी क्लास अब बारह बजे से होगी करंट अफेयर एम सी क्यूज़ की, और शाम को क्लास है आपकी साइंस एंड टेक की। आज जो लोग प्लस ज्वाइन किए हैं वो क्लास में आ जाएंगे। अब क्लास होगी करंट अफेयर की, प्रीलिम्स और मेंस दोनों की। जिन्हें ज्वाइन करना है वो ज्वाइन कर लेंगे जितने जल्दी हो सके, बस एस एन लाइव कोड यूज़ करना है, ठीक है। मिलते हैं। कौन कौन सा क्वेश्चन भेजा शंकर, क्या पूछा बाबू? दीपक नंबर दिया हुआ है, अगर हाँ नंबर का इस्तेमाल करना है तभी जब आपको पूछना हो कुछ प्लस कोर्स के बारे में, ठीक है। हम्म कोई भी दिक्कत हो कल कर लेते हैं उसको, बाकी सारी चीजें, ठीक है। चलो, रोज सुबह संडे मंडे कोई भी दिन हो, रोज सुबह नौ बजे अपना टाइम फिक्स कर लो, यहां पर पहुंच जाया करना। हर रोज सुबह नौ बजे पहुंच जाया करना, कुछ भी हो जाए, समझ गए बात। और जो लोग क्लास ज्वाइन किए हैं लास्ट में देर से, आपके लिए रिकॉर्डिंग पड़ी रहेगी, उसको देख सकते हैं आप। कल समय पर आइएगा। चलिए मिलते हैं। Thanks for watching, take care, जय हिंद।